हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब? ठीक हो ना? तो चलो, आज हम लेने वाले हैं अपना नौवां पाठ। पाठ का नाम है मुझे पहचानो। देखो बच्चों, इस पाठ में जो वस्तुओं के चित्र द्वारा विभिन्न आकारों से हमें परिचित कराया गया है, यानी इस पाठ में हमें विविध आकार के जो चित्र है वो दिखाए गए हैं। ओके, और उन चित्रों में विविध आकार के हैं और उनके नाम भी हमें बताने हैं और वो चित्र के आकार भी हमें पहचानने हैं। चित्र के आकार जैसे कि यहाँ पे दिए गए सब आकार है, ये गणितीय आकारों के उपयोगी वस्तुओं के नाम है या चित्र है। ओके, अभी गणितीय आकार यानी कौन से? तो यहाँ पे वर्ग जैसे कि त्रिभुजाकार, वर्गाकार, आयताकार, वृत्ताकार, गोलाकार, बेलनाकार, शंकु आकार, षड्भुजाकार, इस तरह के अलग अलग यहाँ पे हमें क्या दिए गए हैं तो आकार के चित्र है। देखो बच्चों, सबसे पहले यहाँ पे जो पहला हमारा आकार दिया गया है वह है त्रिभुजाकार। ओके, तो त्रिभुज त्रिभुजाकार इसका अर्थ यानी इसमें तीन भुजाएं होती हैं। देखो आप चित्र में देख पा रहे हो, एक, दो और तीन, इसकी कितनी भुजाएं हैं? तीन भुजाएं। और उसके बाद हमें दिया गया है वर्गाकार। तो वर्गाकार किसे कहते हैं? तो इसमें चार समान भुजाएं होती है, चार समान भुजाएं होती हैं। प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है। जैसे कि अपनी घड़े आसन होता है, कैरम बोर्ड होता है, है ना, ये सब चीजें क्या होती है तो वर्गाकार होती है। ओके, तो देखो बच्चों, तीसरा जो है तो तीसरा आकार कौन सा है यहाँ पे हमें बोलो? हाँ, आयताकार। आयताकार का अर्थ क्या होता है फिर? तो इसमें चार भुजाएं होती है। जैसे वर्गाकार में चार भुजाएं होती है ना, तो वैसे आयताकार में भी चार भुजाएं होती है। पर देखो, और आमने सामने की इनकी भुजाएं क्या होती है? समान होती है। यानी आप यहाँ पे आकृति में देखेंगे तो एक दूसरे के आमने सामने जो भुजाएं होती हैं वो समान होती है, यानी प्रत्येक कोण यहाँ पे नब्बे अंश का होता है। ओके, तो देखो बच्चों, इसमें कौन कौन से एग्जाम्पल जैसे आएंगे, जैसे कि हम क्लास में श्याम पट्ट देखते हैं। श्याम पट्ट का अर्थ हाँ, तो जैसे कि ब्लैक बोर्ड का हम श्याम पट्टे कहते हैं। देन उसके बाद लिफाफा, कंपास बॉक्स, ये सब क्या है फिर? आयताकार है। आ गया समझ में? ओके, देखो बच्चों, उसके बाद हम देखने वाले हैं चौथा वृत्ताकार। ओके, तो वृत्ताकार किसे कहते हैं? तो यह आकार एक रुपए के सिक्के की तरह गोल होता है।
ओके, पर ये दिखने में कैसे ऐसे थोड़ा सा तिरछा दिखता है हमें कि जैसे कि पहिया। अभी साइकिल का पहिया आप लोग देखेंगे तो वो कैसा वृत्ताकार होता है है ना? देन उसके बाद रोटी, पापड़, ये सब क्या है? वृत्ताकार है। ओके, देखो बच्चों, इससे आगे हम देखने वाले हैं गोलाकार। पांचवा आकार कौन सा है? गोलाकार। तो गोलाकार कैसे होता है? इसमें गेंद या फुटबॉल का समावेश होता है। देखो बच्चों, वृत्ताकार और गोलाकार, इसमें डिफरेंट क्या हुआ फिर? क्या तफावत है इन दोनों में? तो जैसे कि वृत्ताकार यानी इसका एक रुपए का सिक्का कैसा है, ऐसे पूरे गोल हमें दिखने के लिए है, पर ऐसे बॉल जैसा ऐसा पूरा गोल होता है कि वो वहां पे पतला सा वहां पे दिखता है। ओके, और गोलाकार में बॉल, फुटबॉल ये कैसे होता है, पूरा गेंद ये कैसे होती है, पूरे एक ऐसा भरा हुआ गोल होता है, यानी भरा हुआ गोल उसे गोलाकार कहते हैं। और न भरा हुआ सिर्फ ऐसे हमें पापड़ या रोटी जैसा या जैसे पहिया जैसा, देन रुपए जैसा, ऐसा जो गोल हमें दिखता है वो वृत्ताकार होता है। देन उसके बाद जो छठा आकार है बच्चों, तो वो है बेलन आकार। ओके, तो बेलन आकार किसे कहते हैं? अभी आपने सबने तो घर पे देखा है, मम्मी रोटी बनाती है, सबने देखा है, हाँ तो बनाती है वो बेलन, उसे बेलन आकार कहते हैं। देखो यह आकार पाइप के समान होता है, लंबा लंबा है ना, यानी बेलन आकार उसे कहते हैं। अभी जैसे कि देखो डिब्बा, अभी आपके घर में जो डिब्बे होते हैं वो कैसे होते हैं? पाइप जैसे, बड़े पाइप जैसे दिखते हैं कि नहीं हमें, है ना, वो होता है बेलन आकार। देन उसके बाद हमारे घर में जो पाइप लगाए हुए होते हैं वो कैसे है? वो भी बेलन आकार के है। देन उसके बाद बेलन, ये भी बेलन आकार है। ओके, तो देखो अभी हम देखने वाले हैं सातवां आकार। सातवां आकार कौन सा है फिर? शंकु आकार। अभी शंकु आकार किसे कहते हैं? तो इसका आकार शंख के समान होता है। ओके, शंख के समान होता है यानी आपने आइसक्रीम का कोन खाया है ना? हाँ, फिर वो आइसक्रीम के कोन कैसा होता है? वो शंख जैसा शंकु आकार का होता है। देन हम बर्थडे में कैप पहनते हैं, वो कैप भी कैसी होती है फिर? शंकु आकार की होती है, है ना बच्चों। इसके बाद हम आठवां आकार देखने वाले हैं, षड्भुज आकार। ओके, तो षड्भुज आकार ये कैसे होता है? तो इसमें छह समान भुजाएं होती है। कितनी भुजाएं होती है? छह, इसीलिए उसे षड्भुजाकार कहते हैं।
ओके? तो जैसे कि इसमें हम षडभुज वहाँ पे षडभुजाकार का हम आकाश कंदील लगाते हैं, लालटेन कहते हैं उसे हम। ओके? आप मराठी में उसे आकाश कंदील भी कहते हैं। वो कैसा होता है? उसी आकार का होता है। तो बच्चों, यहाँ पे अभी हमने देखे आकार। ओके? देन यहाँ पे अभी इसका एक एक एग्जाम्पल जो हमें पाठ्य पुस्तक में दिया गया है, वो हम पहले देखेंगे, पन्ना नंबर अड़तीस पे। ओके, वहाँ पे पहला पिक्चर देखो कौन सा है? हाँ ये क्या है? बोलो। श्याम पट्ट ब्लैक बोर्ड ये इंग्लिश वर्ड है। ओके, उसे हम श्याम पट्ट कहते हैं। श्याम पट्ट ये कौन सा आकार है फिर? अभी हमने देखे ना आकार कौन कौन से होते हैं, फिर बोलो आप लोग। हाँ क्या है? आयताकार। देन उसके बाद क्या है? घड़ी। घड़ी कौन से आकार की है? वर्गाकार, है ना? देन क्या है वहाँ पे? लिफाफा। लिफाफा का आकार कौन सा है? आयताकार। लिफाफे के बाद वहाँ पे क्या है? हाँ ये है रुमाल। रुमाल का आकार कौन सा है फिर? आयताकार। उसके बाद है बेल, बेलन का आकार कार। देन उसके बाद क्या है? डिब्बा। डिब्बा का आकार भी कौन सा है फिर? बेलनाकार। ओके। देन उसके बाद वहाँ पे क्या है? कंपास पेटी। कंपास पेटी को कौन सा आकार है देखो तो फिर। यस, कंपास पेटी या कंपास बॉक्स का आकार कौन सा है? आयताकार है। आप कैरम खेलते हो ना? हाँ, तो ये कैरम बोर्ड का आकार कौन सा है फिर? वेरी गुड, वर्गाकार। देन उसके बाद देखो बच्चों, यहाँ पे हमें एक कैप का चित्र दिया गया है। उस चित्र का आकार कौन सा है? वेरी गुड, ये है शंकु आकार। देन उसके बाद वहाँ पे हमें दिया गया है, बोलो पहिया, है ना? साइकिल का पहिया है वो। तो उस पहिया का आकार कौन सा है? वृत्ता आकार। देन उसके बाद हमें जो दिया गया है वो है आपका मनपसंद लड्डू। लड्डू का आकार कौन सा है फिर? बोलो, वृत्ताकार या गोलाकार? लड्डू कैसे होता है? भरा हुआ होता है या खाली होता है? भरा हुआ है ना, तो ये हो गया गोलाकार। उसके बाद हमें दिया गया है गेंद। गेंद का आकार कैसा है?
वेरी गुड गेंद का आकार होता है गोलाकार। उसके बाद हमें दिया गया है, अभी ये बर्थडे की कैप है। देखिए आपने? हाँ उस पर वहाँ पे जोकर का पिक्चर भी दिया गया है। फिर ये कैप कौन से आकार की है? तो शंकु आकार की वो कैप है। उसके बाद हमें क्या दिया गया है देखो तो। हाँ ये है समोसा। पसंद है ना आपको? हम्म, उस समोसा का आकार कौन सा है फिर देखो तो। त्रिभुजाकार। वेरी गुड देन उसके बाद वहाँ पे आगे है आइसक्रीम। आइसक्रीम का आकार कौन सा है यहाँ पे? ये आइसक्रीम कौन सी है? कौन वाली आइसक्रीम है ना? तो कौन की आइसक्रीम का आकार होता है? बोलो, शंकु आकार। वेरी गुड देन उसके बाद हमें दिया गया है लालटेन, या इसे हम आकाश कंदील भी कहते हैं। ओके तो उसका आकार कैसा है? षडभुजाकार। देखो बच्चों, आगे के चित्र में हमें क्या दिया गया है? बोलो, ये क्या है? हाँ ये पाँच किलो का नाप है है ना? इससे हम किलोग्राम में वेट करते हैं उसका, है ना? वज़न करते हैं ना उसका? हाँ वही। ये कौन से आकार का है फिर? वेरी गुड ये है षडभुजाकार। देन उसके बाद आगे यहाँ पे हमें चित्र दिया गया है। देखो तो हाँ एक वहाँ पे हमें गाड़ी दिख रही है, पर ये गाड़ी के आगे वहाँ पे जो वो गाड़ी किस आकार में दी गई है हमें? त्रिभुजाकार। इस त्रिभुजाकार आकार के इस बोर्ड पर वहाँ पे गाड़ी का चित्र हमें दिया गया है, यानी आकार कौन सा? त्रिभुजाकार। ओके, देन उसके बाद वहाँ पे क्या दिया है हमें? हम्म क्या है? सैंडविच। इस सैंडविच का आकार कौन सा है फिर? त्रिभुजाकार। वेरी गुड देन उसके बाद यहाँ पे दिया गया है पेंसिल। पेंसिल का आकार कैसे होता है? बोलो, बेलनाकार, है ना? देन उसके बाद वहाँ पे हमें वॉल हैंगिंग यानी ये चित्र हमें दिया गया है। उस चित्र में वॉल हैंगिंग का आकार कैसा है तो वो षडभुजाकार है। तो देखो बच्चों, आज हमने यहाँ पे जो आकार होते हैं इनका परिचय किया है। मुझे जानो, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।